Hi everyone, exammedicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम combined technical service exam के प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन के। आपको यहाँ से भी साइंस के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये जो भी क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करे जा रहे हैं किसी न किसी एग्जाम में ये पूछे गए प्रश्न हैं, तो आप अपने रिवीजन को यहाँ से और बेहतर कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो इस वीडियो को एक से दो बार देखिए, आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। इसी प्रकार से आपको कुछ और वीडियो प्रोवाइड होती रहेंगी चैनल के माध्यम से। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, हीलियम के नाभिक में होते हैं तो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं हीलियम के नाभिक में। अगला देखते हैं, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है। आपके सिलेबस में तत्वों के बारे में पूछा भी गया है, जो भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा इसका भी ध्यान है कि आपके सिलेबस को टच करता हुआ हो। तो सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है यूरेनियम। अगला है, स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती किसकी मात्रा को बढ़ाएं तो स्टील की जो कठोरता है बढ़ जाएगी, तो क्रोमियम की मात्रा को बढ़ाया जाता है। भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में प्रयुक्त होता है तो ग्रेफाइट। हैलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील है तो हैलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील फ्लोरीन होती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी के चारों ओर गैसों का समूह क्या कहलाता है तो वायुमंडल कहलाता है। अम्ल वर्षा का मुख्य कारण क्या है तो एस ओ टू है, याद रखेंगे फार्मूला। आगे देखेंगे, शक्कर का किण्वन से क्या बनता है। शक्कर के किण्वन से एथाइल अल्कोहल बनता है। पूछा जा सकता है इथाइल अल्कोहल कैसे बनता है तो शक्कर के किण्वन से। जीव विज्ञान को सबसे पहले किसने समझा था तो लैमार्क ने समझा था। आलू में ब्लैक हार्ट का कारक क्या है। आप आलू देखते होंगे उसमें ब्लैक कलर का एक तरह से सड़े हुए आलू की तरह से वो दिखता है, और तो उसका कारण क्या है तो पोटेशियम की कमी होने के कारण आलू में ब्लैक हार्ट कारक होता है। हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा क्या होता है, जो आप हल्दी प्रयोग में लाते हैं उसका हिस्सा क्या होता है तो वो होता है प्रकंदन। आगे देखेंगे, रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है तो जो रक्त का लाल रंग होता है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन है, तो वही लिखा है हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन के कारण रक्त का रंग लाल होता है। बल की परिभाषा न्यूटन के किस गति के नियम से प्राप्त होती है तो न्यूटन के प्रथम गति के नियम से प्राप्त होती है। न्यूटन ने किसका नियम दिया था तो गति का नियम दिया था, और बल की जो परिभाषा है वो न्यूटन, न्यूटन के प्रथम गति के नियम से संबंधित है। कितने ताप पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर तो जो है जल का ताप, जल का जो है घनत्व अधिकतम होता है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम कितनी दूरी होनी चाहिए? तो सत्रह मीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट, लाल, हरा और नीला रंगों को मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? तो सफ़ेद। लाल, हरा, नीला रंग मिलाने पर सफ़ेद रंग बनता है। नेक्स्ट, प्रकाश के किस घटना के कारण रेगिस्तान में मरीचिका दिखाई पड़ती है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। आगे देखते हैं, ठंडक उत्पन्न करने के लिए रेफ्रिजरेटर में कौन सा द्रव उपयोग किया जाता है? तो फ्रेऑन यूज़ किया जाता है। आगे देखिए, उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलना, जलने पर अधिक कष्ट क्यों होता है? जल की अपेक्षा भाप की गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। जो भाप होती है उसमें गुप्त ऊष्मा अधिक होने के कारण भाप से अगर जलता है कोई तो ज़्यादा कष्ट, ज़्यादा दर्द होता है। रॉकेट का आकाश में उड़ान भरना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो रेखीय संवेग के सिद्धांत पर आधारित है। एक चंद्र दिवस पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है? तो 28 दिन के बराबर होता है। परम शून्य ताप का मान बताएँ तो परम शून्य ताप का मान होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। आगे देखते हैं, जब लिफ्ट की डोर टूट जाती है तो वह मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है। इस स्थिति में लिफ्ट में स्थित वस्तु के भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो शून्य हो जाता है, भार जो है शून्य हो जाएगा। पृथ्वी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से कितना गुणी अधिक चाल से घूमने लगे ताकि जो है भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाए? आपको बताना है तो सत्रह गुनी अगर हो जाएगी तो। आगे बढ़ते हैं। खाना पकाने में प्रयुक्त होने वाले हीटर का तार किससे बना होता है? तो नाइक्रोम का बना होता है। प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है, याद रखना है ये भी कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो दूरी का। एक प्रकाश वर्ष का मान कितना होता है? तो nine point four six into ten to the power fifteen metre. आगे बढ़ते हैं। अपेक्षित आर्द्रता किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है? तो हाइड्रोमीटर के द्वारा, हाइग्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है। देखिए इस पे कंफ्यूजन होता है, हाइग्रोमीटर है, ध्यान रखेंगे। पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान कितना निर्धारित है? तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड निर्धारित है। अगला है, फ़ारेनहाइट पैमाने में हिमांक बिंदु एवं भाप बिंदु कितना होता है? तो बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट और दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ठीक है, हिमांक जो है बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट है एवं भाप का क्या है, दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट है, दूध दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? तो दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापी जाती है। आगे किस वैज्ञानिक कारण से जो है डिटर्जेंट में कपड़े अच्छी तरह से धुल जाते हैं? ठीक है, तो पृष्ठ तनाव के कारण डिटर्जेंट जब आप डालते हैं कपड़ों में तो वो अच्छे से साफ हो जाते हैं। कितने हर्ट्ज तक की अनुभूति मानव अपने कानों द्वारा अनुभव कर सकता है? तो बीस हज़ार हर्ट्ज से जो है बीस हज़ार हर्ट्ज तक कर सकता है। ठीक है, ट्वेंटी हर्ट्ज, एच जेड का मतलब होता है हर्ट्ज पढ़ते हैं। ठीक है, बीस हज़ार हर्ट्ज से कितना है, बीस हज़ार हर्ट्ज तक है। आगे देखेंगे किस विद्युत चुंबकीय तरंग की बेधन क्षमता सबसे ज़्यादा होती है? तो सबसे ज़्यादा होती है गामा किरणों की। जितना भी इस सीरीज में दिया गया है ऐसे अच्छे से रिवाइज करते रहिएगा। ठीक है, इतने में आपने लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन से ज़्यादा ही टच किया होगा। नेक्स्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करी जाएगी जल्द ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।